आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन है हमारे पास Age of fishes is, मतलब जो Age of fishes का मतलब क्या होगा, ऐसा पीरियड बताना है हमें जिसमें क्या था, फिशेज जो थी वो बहुत ज़्यादा नंबर में थी, मतलब इनका जो रिप्रोडक्टिव रेट था वो बहुत ज़्यादा हाई था और ये क्या कर रही थी, बाकी पॉपुलेशन को ओवर पावर कर रही थी। ठीक है, तो हमें ऐसा पीरियड बताना है। ठीक है, तो हमें पता है कि सिलूरियन, ऑर्डोविशियन और डिवोनियन ये तीनों ही पीरियड किस में आते हैं, ये पेलियोजोइक पीरियड में आते हैं, मतलब पेलियोजोइक एरा में आते हैं। ठीक है, तो जो हमारे पास पर्मियन पीरियड है फोर्थ, ये तीनों तो किस में आ गए, पेलियोजोइक एरा में आ गए। पर्मियन पीरियड में हमें पता है कि क्या होते हैं, रेप्टाइल्स लाइक मैमल्स होते हैं। ठीक है, इसमें मैमल्स का जो ओरिजिन है वो स्टार्ट हो जाता है और हमें पता है फिशेस से क्या बने, एम्फीबियन, एम्फीबियन के बाद क्या आए, रेप्टाइल्स, और रेप्टाइल से क्या बने, मैमल्स बने। ये हमें पता है, ये एवोल्यूशन का एक चार्ट है। ठीक है, तो अगर इसमें रेप्टाइल्स लाइक मैमल्स थे तो फिशेस तो बहुत पहले हुई थी, तो फिशेस किससे होगी, पर्मियन पीरियड में तो नहीं हो सकता। जो हमारा डिवोनियन पीरियड था वो क्या था, उसे क्या कहते हैं, गोल्डन पीरियड कहते हैं। किसके लिए, फिशेस के लिए। तो जो हमारा फिशेस का Age of fishes कौन सा होगा, डिवोनियन पीरियड होगा। हमारा करेक्ट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन थ्री।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।